नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आप लोग जब बहुत ही अच्छे होंगे तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आज हमारा क्यूज का जो है थर्ड एप्रिसोड है जहां पे मैं आपसे जो है सवाल पूछने वाला हूँ CCNA राउटिंग और स्विचिंग से रिले तो यहां पे आपको प्रोवाइड किया जा रहा है तो इसके बहुती स्पेशल आफर स्पेशल प्राइस के अंदर यह लॉंच किया जा रहा है जो कि 27 से स्टार्ट होने जा रहा है तो अगर आप यह कोर्स जोइन करना चाहते हैं मेरे वाट्सप नमबर पे जो है एडमिश सकते हैं जो बता दूँ आपको कि अभी जो है यह 27 से स्टार्ट होने वाला यहां पर बेसिकली यह तीन मेने का कोर्स रहेगा एक मेने के अंदर जो है आपको बेसिक क्लियर करवाया जाएगा उसके बाद जो है दो मेने के अंदर आपका CCNA का राउटिंग का कोर्स जो है व पहले question की अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि आप यहाँ पर screen पर देख पा रहे हैं एक diagram मैंने बना के दिया है तो पिछला video जो है जो है जिन्होंने नहीं देखा है वो देख लें क्योंकि यहाँ पर जो सवाल आपने मैं पूछने वाला हूँ तो यहाँ पर उसी से related जो है कुछ आपकी जानकारी पहले वाले episode के अंदर available है दोस्तों यहाँ पर आपको मैं को बताना है जैसे कि आप screen पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर दो hub लगाए गए हैं और उन दोनों hub के साथ में एक network जो है एक topology पूरी ready करी गई है तो आपको यह बताना है कि इसके अंदर कितने broadcast domain है और कितने यहाँ पर collision domain जो है वो available है इस network के अंदर बढ़ते हैं हमारा दूसरे question की तरफ तो दूसरा question है जैसे कि आप यह diagram देख पा रहे हैं तो यहाँ पर hub का इस्तिमाल भी किया गया और हमारे switch का इस्तिमाल भी किया गया है तो यहाँ पर आपको बताना है कि hub और switch का यह जो आप पूरा एक network देख पा रहे हैं diagram देख पा रहे हैं तो इसके अंदर broadcast domain कितने हैं और collision domain जो है वो कितने available है तो यह भी आपको जो है मुझे बताना है और तीसरा question की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जैसे कि screen पे कि यह जो यहा broadcast domain कितने हैं और हमारे collision domain जो है वो कितने हैं तो अगर इनके answer आपको आते हैं और आप एक network engineer हैं तो आप अपनी skill को ज़रा test कीजिए मुझे answer करके बताएं जल्दी से comment section में कि question number one का क्या answer है यानि कि उसके अंदर कितने broadcast domain है और कितने वहाँ पे जो है हमारे collision domain है question number second का भी आपको मुझे बताना है कि कितने collision domain है और कितने आपके broadcast domain है और तीसरे के अंदर भी आपको मुझे बताना है कि कितने broadcast domain है और कितने collision domain है इन तीनों के answer जो है अगर आपको आते हैं अगर आप एक network engineer है और आपको यह answer पता है तो do let me know in the comment section below सो दोस्तों I am sure कि आप करें शेयर करें और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे साइट पर सब्सक्राइब का बटन उसको दवा के सब्सक्राइब कर दें साथी साथ बेल का एकन दबादें ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल पाए दोस्तों वीडियो को अंड करने से पहले बता दूँ कि हमारा एक ओफिशल चैनल है निरंकारी इंफो टेक के नाम से उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शिन के अंदर मिल जाएगा अगर आप कोई भी कोर्स करना चाते हैं जैसे कि हमारा CCNA, CCNP, CCI, MCSA, Linux वगरा कि जो अगर आप कूर्स करना चाते हैं तो आप जो है उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वीडियो जो अप्लोड किये जाते हैं वो हमारे इन कूर्स से रिलेटेड ही जानकारी प्रॉइड करी जाती है तो यह हमारा एक अलग से चैनल है जह चला है तो लाइक करें शेर करें और अपने फ्रेंड्स तक जो है इस वीडियो जरूर पहुंचाए ताकि वह भी जो है नेट्वर्किंग फिल्ड के अंदर आके अपना करियर को एक नए मुकाम तक पहुंचा सकें तो चलिए अब दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं तो आज की दोस्तों वीडियो के लिए तरह ही अगलाब दिवाने तक सीफ रही अलवट रही एंड वी आल वेस गुड तो दर्स